आप फील्ड होता है, सही होता है, जादा फोकस रहता है लडगियों पर रहता है, सुन्दर लडगियों पर रहता है, हम लोगों पर थोड़ा कम रहता है उसलिए कुछ अलग लिखना था, तो यही मन में आया है, तो लिखके लाएं नमस्कार, ST News देख रहे हैं आप, और मैं हूँ आपके साथ गौरी रानी, भरत और दश्रीन अफरीका, वंडे सिरीज इंटरनेशनल मैच, राची के जेस, यह स्टेडियम में हो रहा है यहाँ पर कई अलग-अलग तरह के जवरा फैन इस वक्त स्टेडियम में पहुचे हुए हैं, जो की खेल का लुफ्ट उठाएंगे कोई विराट कोहली के अंदाज में पहुचा हुआ है, तो कोई धोनी के अंदाज में पहुचा हुआ है लेकिन आपको इस वक्त हम जो तस्वीर दिखाएंगे, वो एक बच्चे की तस्वीर दिखाएंगे, जो की 14 साल का है, 6th क्लास में पढ़ता है और इस वक्त जो यह आप देखेंगे कि तिरंगे से कलर अपने फेस पे किया हुआ है और हाथों में एक बैनर है, जिसमें लिखा हुआ है, कैमरा मैन लड़कों पर भी ध्यान दो यह कैमरा मैन उनके लिए है, जो स्टेडियम के अंदर होते हैं, हाला कि आपको बता दू, मैच में सेंटर ओफ अट्रेक्शन लड़किया होती है अलग अलग अंदाज में पहुचती है, तो ऐसे में जादा फोकस कैमरा मैन लड़कियों पर करते हैं, जादा टाइम ऐसा होता है कि खेल के बीच बीच में लड़कियों की तस्वीर जादा देखने को मिलती है और कहीं न कहीं इससे लड़के नाराज होते हैं कि आखिर उनके तस्वीर क्यों नहीं दिखाई जाती है, यह भी कहना है उनका कि अगर हम टिकट लेते हैं, तो हम इसके भी लेते हैं कि हम अपने प्लेयर को देख सके, और साथ ही साथ हम भी थोड़ा टीवी पर दिख सके, यह बच्चा है, क्या नाम है आपका? वीर. वीर, कहां से आए हैं आपका? लालपूर. लालपूर से आए हैं, यह कैसे खयाल में आया कि कैमरा मैन लड़कों पर भी ध्यान तो क्या लगता है, कैमरा मैन जो है लड़कों पर ध्यान नहीं देता है? नहीं. क्यों? क्यों ऐसा प्रचैन prayer करा लेता है एर कटिंग वो जाता है तो उसकी तस्वीर आती हे कोई अलगwnież में जाता उसकी तस्वीर आती है नॉर्मल वॉय जैसे जैसे इस में आप है ऐसे में क्या तस्वीर नहीं आती है नहीं नहीं आती है तो आपका क्या कहना है फिर उसलिए कुछ अलग लिखना था तो यहीं मन हुआ है तो अभी स्टेडियम के अंदर आपको कब जाना है अभी थोड़ा देर में जाएंगे इंडिया की बैटिंग का इंतसार कर रह है और साथ ही साथ लड़कियों की तस्वीर आती है लेकिन लड़कों की नहीं आती इसी बात से नाराज है और वी क्या बाहर भी परिशा इस बात की तकलीफ है कि बाहर भी जो कैमरा मैं है वो लड़कों पर ध्यान नहीं देते हैं नहीं नियूज वाले से शिकायत है नहीं वाले से शिकायत नहीं है अंदर जो पी पींड पया जो आपको भी होता है जो आपकी लड़कियों पर रहता है हम लोगों पे थोड़ा कंब रहता है और यह थोड़ा अलगी है तो यह दिखाना भी जोरी है यह मेसेज्ज देने की जरूरत आखिर क्यों पढ़ेति हैं लड़कियों पर ज्यादा फोकस्थ बॉल्कुल रहता है आप भी तो पहुंगे चलो करके दिखते ही ओगे फोकस रहता है लड़कियों पर ज्यादा रहता है अच्छा ये बताए कि मैच हो रहा है राची में भारत और श्रीन अफ्रीका का excitement है मैच को लेगा बहुत है बहुत है इंडिया का मैच है अब यसली रहता ही है तीम एक ही बात करें वो नहीं पहुंचा है टीम बी के प्लेयर है टीम भी से कहेंगे क्योंकि सभी न्यू प्लेयर ही है किसी इंट्रेस्ट है सबसे जादा लग रहे हैंगी मेरा मेरा तो शुरू से रहा है दोनी रहा है बट वहाइन अभी प्लेयर खेल रहे हैं उनमें से किन को सबसे ज्यादा खेलते हुए देखना पसंद करेंगी अभी तो वैसा कोई नहीं है अभी तो सब नियू है इंडिया के मैच के लिए और क्या ल अज कूछ भी हो जाएगा जीतेगा चलिए लिए और सोनु है इनका वीर भाई जो कि इनके छोटे भाई है सात में पहुंचे हुए थे और जो बैनर है लिए वीश में आप देख सकते हैं इसमें साफ दिखा हुआ है स्टेडियम पर जो कैमरा मैन होते हैं जो की टीवी पर दिखाते हैं कि match हो रहा है और इसके साथ ही जो वीज़ वीज में जो आप देख पाते होंगे जो लड़कियों की फोटो और तस्वीट चीयर्स करती हुए आती है उससे कहीं न कहीं ये लड़कों का कहना है कि लड़कों के भी तस्वीर आनी चाहिए और कहीं न कहीं ये message दे भरोसी का दूसरा नाम हम सिर्फ घर नहीं खुशिया भी बनाते हैं आशरवाद रोस वैली जिसमें हैं प्रीमियम फ्लैट्स विट आल मॉडरन अम्मानिटीज पटना में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिये हमारे नंबरों पर संपर